रोज़े स्टार्ट होने वाले हैं तो मैंने सोचा कि आपके लिए एक ऐसी स्नैक्स रेसिपी तैयार की जाए जो अफ्तार से पाँच मिनट पहले रेडी हो जाए। तो ये रेसिपी है aloo chips की रेसिपी और चिप्स बनाते समय जो भी आपको प्रॉब्लम आती हैं, जैसे टूट गया, सील गया या अच्छे से नहीं फूला तो इस वीडियो में मैं आपकी ये सारी प्रॉब्लम दूर करने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो समय ख़राब ना करते हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिए हैं पाँच किलो आलू, थोड़े बड़े साइज़ के लिए हैं, इनको हम अच्छे से छील लेंगे। इस रेसिपी का एक फ़ायदा ये है कि हम इसको एक बार ही बनाकर पूरे साल भर तक के लिए स्टोर कर सकते हैं और जब भी हमारा मन चाहा निकाला, फ्राई किया और हमारे पोटैटो स्नैक्स तैयार। तो हमने यहाँ पर आलूओं को छील लिया है, लेकिन हम आलूओं को ऐसे ही नहीं रखेंगे, इनको डायरेक्ट पानी में डालेंगे हम और एक एक आलू छीलते जाएंगे और पानी में डालते जाएंगे, जिससे कि हमारे आलू बिल्कुल भी काले ना पड़ें। अगर हम इनको नहीं पानी में डालेंगे तो ये काले पड़ जाएंगे। सारे आलूओं को छीलने के बाद हम इनको अच्छे से धो लेंगे और ये देखिए हमने इनको अच्छे से धो लिया है और मैं इनको ऐसे बर्तन में रखूँगी जिससे कि ये पानी में डूबे रहें। अब हम नाइफ़ से या पोटैटो slicer कटर से अपने आलूओं को कट कर लेंगे चिप्स की शेप में। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर सारे पोटैटो स्नैक्स को कट कर लिया है और अब हम जिस बर्तन में इनको रखेंगे उसको हम पानी से एकदम भर देंगे, जिससे कि हमारे जो पोटैटो स्नैक्स हैं वो डूबे रहें। मैंने ज़्यादा आलू कट किए थे तो ये एक बर्तन में नहीं आए, इसलिए मैं इनको दो बर्तन में करके रखूँगी। अब जो हाउस वाइफ होती हैं वो यहाँ पर गलती करती हैं, बस एकदम से कट किए, वॉश किए और सुखा दिए। हमें इनको शाम को कट करना है और इनको ओवरनाइट ऐसे ही पानी में छोड़ देना है, जिससे कि इसका जो स्टार्च है वो निकल जाएगा। रात को पानी में छोड़ने से ही ये फ्लफ़ी फ्लफ़ी से और एकदम कुरकुरे टेस्टी से बनकर तैयार होंगे। यहाँ पर हमारा नेक्स्ट डे का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गया है और आलू का जो पानी है कितना गंदा हो गया है आप देख ही सकते हैं। और अभी यहाँ पर हम आलूओं को अच्छे से दो से तीन बार धो लेंगे हल्के हाथों से, जिससे कि ये टूटे ना। इधर हमने एक पैन में पानी को बॉईल होने रख दिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून सॉल्ट।
पानी को हल्का गुनगुना होने पर हम कटे हुए aloo chips को पानी में ऐड कर देंगे। इस तरीके से ठंडे पानी में हमें बिल्कुल भी नहीं डालने, क्योंकि हमें इन्हें ओवर कुक नहीं करना। जब आलू हमारे हल्के से गर्म हो जाएंगे हम इनको हल्के से चला देंगे हल्के हाथों से, जिससे कि ये टूटे ना और इसके ऊपर जो झाग आएंगे हम इनको उतार लेंगे। पानी में बॉईल आना स्टार्ट हो गया है और ये देखिए एक उबाल के बाद अब हम इसको सिर्फ पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर और कुक करेंगे। हमें इन्हें ओवर कुक नहीं करना। बस फटाफट से अब हम इनको ले आएंगे छत पर। इसको धूप में ही सुखाना है, आप ध्यान रखें। आप कोई भी कपड़ा बिछा लीजिए कॉटन का और उस पर इस तरीके से चिप्स को फैला दीजिए। हमें इनको एक एक करके फैलाना है जिससे कि ये चिपके ना आपस में। अगर चिपक गए तो फिर ढंग से सूखेंगे नहीं और फिर हमारे स्नैक्स ख़राब हो जाएंगे। ये देखिए हमारा एक बैच कंप्लीट हो चुका है। अब हम सेम उसी पानी में हाफ टेबल स्पून सॉल्ट को और ऐड करेंगे और बाकी के कटे हुए चिप्स को हम पानी में बॉईल कर लेंगे सेम उसी तरह। ये देखिए शाम के चार बज चुके हैं और हमारे आलू के स्नैक्स सूख कर एकदम कुरकुरे हो गए हैं। वैसे भी आजकल गर्मियां हैं, ज़रा सी देर में सूख कर तैयार हो जाएंगे। अब हम इनको कर लेते हैं फ्राई। ये देखिए कितने अच्छे से हमारे चिप्स फूल कर ऊपर आ गए हैं, कितने अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। बहुत सिंपल सी रेसिपी है, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। वैसे भी आजकल तो गर्मियां हैं, आप इस रेसिपी को बनाएंगे तो बहुत जल्दी सूख कर ये तैयार हो जाएंगे और शाम के चाय के साथ इनको सर्व करें, बहुत मज़े के बनते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे कि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच जाएं। तो चलिए मैं मिलती हूं आपको अपनी नेक्स्ट और नई रेसिपी के साथ। तब तक रखिए अपना ख्याल, टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़।